ओम श्री साईनाथाय नमः। गुड मॉर्निंग, साई मॉर्निंग, शुभ गुरुवार, हैप्पी थर्सडे। आज साई वार की, गुरुवार की आप सभी को बहुत सारी शुभकामनाएं। आज गुरुवार हम सबकी ज़िंदगी में बहुत सारी खुशियाँ लेकर आया है। ये गुरुवार का दिन हम साईं भक्तों के लिए बहुत प्रिय होता है, बहुत ख़ास होता है, क्योंकि हम आज के दिन को अपने साईं जी से बहुत सारी बातें करते हैं, बहुत कुछ मांगते हैं, बहुत कुछ बताते हैं उनको। अपना दुख तकलीफ़ अगर हम किसी को बताते हैं तो हमारे देवा ही तो हैं। तो आइए सबसे पहले अपने बाबा के श्री चरणों में बैठकर प्रार्थना और शुक्राना करते हैं, धन्यवाद करते हैं अपने मालिक का, जिन्होंने हमें इतनी अच्छी ज़िंदगी दी, जिन्होंने हमें इतना अच्छा घर परिवार और इतना अच्छा संसार दिया, जहाँ मैं हमेशा अपने बाबा की धुन में मग्न रहूँ तो मुझे किसी भी प्रकार की कोई चिंता नहीं होती, मुझे किसी भी प्रकार का कोई भय नहीं है, क्योंकि एक विश्वास है जो कहता है कि तेरा साईं तेरे साथ है तो तुझे किस बात की चिंता। चिंता तो तब तक थी जब तक बाबा पास नहीं थे। जब से बाबा मेरे पास है फिर मुझे चिंता को पास रखने की आवश्यकता नहीं है, क्योंकि यदि भक्त चिंता पर भरोसा करे तो मालिक के विश्वास पर संदेह करना होता है। और मुझे अपने बाबा पर कोई संदेह नहीं है कि मैं मुश्किल में हूँ तो बाबा नहीं आएंगे, ऐसा तो हो ही नहीं सकता। मुश्किल आने से पहले ही वो वहाँ खड़े हो जाएंगे, मुझे इतना भरोसा है। मुश्किल मुझ तक नहीं पहुँचेगी, मेरे बाबा के, मेरे बाबा ही उसे संभाल लेंगे। इतना भरोसा है, इतना भरोसा है अपने साईनाथ पर। तो आइए अपने श्री साईनाथ का शुक्राना करते हैं। हे देवाधिदेव साईनाथ बाबा, आपके श्री चरणों में मेरा बारंबार धन्यवाद है। बाबा आपके श्री चरणों में मेरा बार बार शुक्रिया, शुक्रिया, शुक्रिया जो आपने मुझे सब कुछ दिया। आपके आशीर्वाद से मुझे किसी भी, किसी भी वस्तु की कोई लालसा नहीं है, किसी भी चीज़ की कोई कमी नहीं है। मेरी नैया आपके आशीर्वाद से बहुत सुंदर चल रही है, डामाडोल नहीं होती, ना होने देती है मुझे और मेरा जीवन जो मैंने आपके श्री चरणों पर सौंप दिया है। अब ये अच्छा है बुरा है जैसा भी है, परिस्थिति दुख की है या सुख की, लेकिन हम तो साईं का नाम लेते हैं और आगे बढ़ जाते हैं। इन सांसों के लिए आपका बाबा बहुत बहुत शुक्रिया। इस प्यारे से जीवन के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया। मुझे स्वस्थ रखा है उसके लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया। मुझे किसी भी प्रकार की कोई तकलीफ़ नहीं है उसके लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया।
हे देवा, बस इसी प्रकार मुझे अच्छे और सच्चे मार्ग में लगाए रखना। मैं कभी भूल कर भी कोई भूल ना करूँ। मैं कभी भी किसी को दर्द ना पहुँचाऊँ। मैं कभी भी किसी के दर्द का कारण ना बनूँ। मैं कभी भी किसी को तकलीफ़ ना पहुँचाऊँ। मेरी वजह से कभी किसी का दिल ना दुखे। मेरी वजह से कभी किसी आँख में आँसू ना आए। मैं जो करूँ, बेहतर करूँ, बेहतरीन करूँ, अपने लिए भी, अपनों के लिए भी, जो मुझे जानते हैं उनके लिए भी, जो नहीं जानते पर विश्वास करते हैं उनके लिए भी। हे प्रभु, ये परिवार आपकी आपकी देन है, आपके आशीर्वाद से चल रहा है। इस परिवार का हर एक सदस्य आपसे आशीर्वाद चाहता है ताकि वो आपके आशीर्वाद को पाकर अपनी ज़िंदगी को बेहद खूबसूरत बना सके। हे मेरे साईं जी, बाबा आप तो बहुत दयालु हो। भक्त के एक आँसू पर साईं जी चल देते हैं उसकी मदद करने के लिए। बस भक्त का विश्वास उतना सच्चा हो तो प्रभु भी आने में बिल्कुल देरी नहीं लगाते। तनिक भी इंतज़ार नहीं करते कि तुम मुझे बुलाओ, वो चल देते हैं। क्योंकि जितनी हमें अपने भगवान की ज़रूरत है ना, उतने ही भगवान भी हमारी भक्ति के लिए तड़पते हैं। वो भी चाहते हैं कि उन्हें कोई ऐसा भक्त मिले जो सिर्फ उनका दीवाना हो। तो बन जाइए ना। अरे इनकी दीवानगी में जो सुख है वो दुनिया के किसी भी, कितना ही कीमती होगा ना इस दुनिया का कुछ भी चीज़, कितनी अधिक मूल्यवान होगी, लेकिन इससे अधिक मूल्यवान कुछ नहीं है जो प्रभु की भक्ति है। क्योंकि पहली बात, इसमें ना कुछ खोने का डर, ना कुछ पाने की चिंता, कुछ मिला नहीं, कुछ गया नहीं, कोई फिक्र नहीं है। सिर्फ झूम उठना है उसके नाम जाप में, सिर्फ झूम उठना है उसकी मस्ती में। कोई क्या कह रहा है फ़र्क ही नहीं पड़ता, बोली जाने दो। ऐसा सुकून है भला कहीं। आपको पता है, जब हम, हमारा बचपन था ना, तो हमें इतनी चिंताएँ नहीं थी। इत, हम स्कूल पढ़ते थे, आते थे, माँ के हाथ का बना भोजन खाकर तृप्त हो जाते थे। जितना माँ कहती थी उतना ही हम करते थे। माँ के खिलाफ एक शब्द नहीं बोलते थे। उन्होंने जो कहा हमने वैसा किया। माँ जब अपने बच्चे को तैयार कर देती थी ना, तो बच्चा अपने आप को देखने के लिए आईना नहीं देखता था कि मैं कैसा लग रहा हूँ। माँ ने कह दिया मेरा बच्चा बहुत प्यारा है, बच्चा उसी में खुश हो जाता था। पर आज का समय कुछ बदल गया है, लेकिन फिर भी हम क्यों बदलें? वो सुख ज़िंदगी में दोबारा लौट कर नहीं आएगा। तो वो जो वो जो प्यार है वही प्यार करना है, क्योंकि वो प्यार निस्वार्थ था।
आज के समय में कुछ चीज़ें ऐसी हैं जो आपने दी तो हम आपके, नहीं दी तो हम आपको जानते ही नहीं। होता है ना, वो नहीं करना है हमने। हमने अपने आप को क्यों ख़राब करना है? कोई होता है होने, हो ही जाने दो, उसका क्या है, उसका उसके साथ, अपना अपने साथ, है ना। क्योंकि वो जितना करेगा वो उसका है, हम जो कर रहे हैं वो हमें मिलेगा। हम क्यों किसी के लिए कुछ गलत सोचें, हम क्यों किसी के लिए कुछ गलत करें, हमें नहीं करना है। हम क्यों गलत बने किसी को देखकर? बहुत सुख है गलत बनने में, लेकिन फिर भी हमें नहीं चाहिए। और एक और बात बताऊं, कभी भी ना पीछे मुड़कर मत देखना अपनी लाइफ को कि काश वो मिल जाता, वो नहीं था आपका तभी नहीं मिला। होता तो दूर नहीं जाता, होता तो आपके पास रह जाता, होता तो आपको मांगने की ज़रूरत नहीं पड़ती। आपने गौर किया होगा कभी-कभी, कभी-कभी जो चीज़ आपकी होती है ना, आप उसे दिल में फ़ील करते हो और आपको मिल जाती है। हुआ होगा आपके साथ कभी ना कभी ऐसा, आपने फ़ील किया वो चीज़ आ गई आपके सामने। लेकिन कई बार कितना भी फ़ील करो आती नहीं है, मिलती नहीं है, तो है ही नहीं अपनी, तो कहाँ से मिलेगी। होती तो मिल जाती, नहीं थी इसलिए शायद नहीं मिल पाई। पर फिर भी कोई फ़िक्र मत करना, चिंता मत करना, क्योंकि जो आपको नहीं मिली ना, वो शायद आपकी लाइफ के लिए बनी नहीं थी और आपके लिए सही नहीं थी, तभी आपके साईं जी ने, आपके भगवान ने वो आपको नहीं दी। बस यही कारण था। बस बाबा से इतनी प्रार्थना है कि प्रभु अगर सुख दीजिए तो इतना देना कि अहंकार ना आए, सुख में ऐसे रखना कि हम किसी का अपमान ना करें, सुख में हम दूसरों की फ़िक्र करें, दूसरों की सेवा में आएँ, किसी की सेवा के काम आएँ, किसी के ज़रूरत में उसके साथ खड़े हों। जब सुख के दिन आए तो हमसे सेवा की जाए, और दुख देना तो बस इतना देना कि मेरा विश्वास ना डोले, मेरी आस्था ना टूट जाए, मेरी श्रद्धा बनी रहे, क्योंकि तुमसे बेहतर मुझे कौन जानता है। बाबा रहम नज़र करना, दया करना, कृपा करना, अपने भक्तों की श्रद्धा की लाज रखना, जो आप पर भरोसा करते हैं, जो इस वीडियो के नीचे कमेंट करते हैं कि साईं जी ठीक कर दो देवा, हे प्रभु उन पर रहम नज़र करना, क्योंकि आप कहाँ नहीं हो, आप तो कण कण में हो बाबा, मेरे अंदर भी हो, हमारे इस पूरे परिवार में जितने सदस्य हैं सबके अंदर साईं है, सबके अंदर भगवान है। बिना भगवान के तो हम खुद में भी नहीं है।
तो सबके अंदर साईं है, हर जगह बाबा है, बस देखने का फ़र्क है। दिखते नहीं है हमें क्योंकि हम वो नज़र से नहीं देखते साईं वाली। सबके अंदर साईं समाया है। बस प्रभु ऐसे ही मेरे अंग संग रहना, मेरे रास्ते में आई हर मुश्किलों को कैसे पार करना है मुझे सिखाते रहना, क्योंकि मुश्किलें तो आती जाती रहती हैं। तुम्हारा साथ होगा तो सब मुश्किल चीज़ आसान हो जाएगी। और अपने परिवार से बस एक चीज़ कहूँगी कि कभी घबराइएगा मत, क्योंकि जब परिस्थिति अच्छी नहीं होती ना तो इंसान बहुत ज़्यादा घबरा जाता है, अरे अब क्या होगा। उसका भी हल होगा। यहाँ पे हर चीज़ का हल है। भगवान ने यदि क्वेश्चन बनाया है ना तो आंसर भी बनाया है। सवाल है तो उसका जवाब भी है। बस कठिन होता है तो ढूंढना, उस जवाब तक पहुंचना। और ज़िंदगी में जब ठोकर लगती है ना तो आपको प्रॉब्लम नहीं होती, आपको चलना आ जाता है। होता है ना ऐसा, रास्ते में इंसान सीधा चलता रहता है, चलता रहता है, जब उसको पत्थर लगता है पाँव में तो वो नीचे देख कर चलता है, कहीं दूसरा ना लग जाए। चलता है ना देख कर कि अभी आगे ना कोई पत्थर खड़ा हो तो वो भी लग जाए। तो इसलिए हर चीज़ भगवान ने जो बनाई है यूं ही नहीं बनाई, पत्थर को भी बहुत सोच समझ कर बनाया उन्होंने। तो सोचिए आपकी कितनी अहमियत होगी। और जो भक्त ये कहते हैं कि हमारे पास प्रभु इतना आपकी सेवा करने के लिए नहीं है, दान करने के लिए नहीं है, हम क्या करें? तो देखिए ये जो पैसे वाली चीज़ है ना, ये भगवान से कोई लेना देना नहीं है इसका। ये तो इंसान देखता है अरे इतना है, नहीं, भगवान जी को मतलब ही नहीं है इस चीज़ से। भगवान जी तो आपकी आस्था और श्रद्धा को देखते हैं कि आप करने के लायक हो, अगर फिर भी नहीं कर रहे हो तो गलत है। लेकिन अगर आप मजबूर हो, आपके पास नहीं है और आपकी इच्छा है करने की, तो व्यवस्था बनाने में वो देर भी नहीं लगाते। वो कहीं ना कहीं से आपको उस लायक बना देंगे ताकि आप कर सको। सच्ची बता रहे हैं हम, ऐसा हो चुका है हमारे साथ। वो आपको उस लायक बना देंगे कि तू कर, मैं तेरे साथ खड़ा हूँ, तुझे चिंता किस बात की है। एक आवाज़ लगा कर तो देख, साईं ना आ जाए तो कहना, तू उसे बुला कर तो देख, तेरे साथ खड़ा ना हो तो कहना, तू उसका बन के तो देख, वो तेरा ना बन जाए तो कहना। तो बस ये साईं है, इनको समझ पाना बहुत कठिन है। बस श्रद्धा और सबूरी बनाए रखिए, जीवन में सब ठीक हो जाएगा। श्रद्धा और सबूरी अगर आप नहीं छोड़ोगे तो आपकी ज़िंदगी बहुत खूबसूरत है और हो जाएगी। और आज गुरुवार है, बाबा के पास बैठिए, नाम जाप कीजिए, आराधना कीजिए, Shree Sai Satcharitra का पाठ कीजिए, क्योंकि भगवान के पास दिए गए पाँच मिनट भी ज़िंदगी में बहुत स्पेशल होते हैं और आज तो और भी ज़्यादा हैं। आप बैठिए, बाबा के पास बैठकर ध्यान कीजिए, नाम जाप कीजिए, आराधना कीजिए, साईं को पुकारिए, साईं दौड़े दौड़े आएंगे। ठीक है, तनिक भी मन भटके तो उसको तुरंत वापस चरणों पर लगाइए, बाबा के ध्यान में लगाइए। मन भटकेगा, आपने अपने आप को कंट्रोल में रखना है, अपने मन को श्री साईं जी के चरणों में लगाना है। ठीक है, तो चलिए आइए शुरू करते हैं आज के ग्यारह वचन और आज का दिन और आज की प्रार्थना को कंप्लीट करते हैं। बाबा जी से मेरी प्रार्थना है कि जो स्वस्थ नहीं है वो जल्दी से स्वस्थ हो जाएं। रहम नज़र करना प्रभु, सभी की मनोकामना पूरी हो। जिनका बर्थडे है उन सभी को जन्मदिन की बहुत सारी शुभकामनाएं। आपकी लाइफ का हर एक सपना पूरा हो, मेरी बाबा से यही प्रार्थना है। जो शिरडी में आएगा आपद दूर भगाएगा, चढ़े समाधि की सीढ़ी पर, पैर तले दुख की पीढ़ी पर। त्याग शरीर चला जाऊंगा, भक्त हेतु दौड़ा आऊंगा। मन में रखना दृढ़ विश्वास, करे समाधि पूरी आस। मुझे सदा जीवित ही जानो, अनुभव करो सत्य पहचानो। मेरी शरणा खाली जाए, हो तो कोई मुझे बताए। जैसा भाव रहा जिस जन का, वैसा रूप हुआ मेरे मन का। भार तुम्हारा मुझ पर होगा, वचन ना मेरा झूठा होगा। आ सहायता लो भरपूर, जो मांगा वह नहीं है दूर। मुझ में लीन वचन मन काया, उसका ऋण ना कभी चुकाया। धन्य धन्य वह भक्त अनन्य, मेरी शरण तज जिसे ना अन्य। अनंत कोटि ब्रह्मांड नायक राजाधिराज योगिराज परब्रह्म श्री सच्चिदानंद सद्गुरु श्री साईनाथ महाराज की जय। बाबा आप सबको खुश रखें, हेल्दी और हैप्पी रखें। आज का दिन आपकी लाइफ में बहुत सारी खुशियाँ लेकर आए। ओम साईं श्री साईं जय जय साईं।